फेमस Youtuber और मोटिवेशनल स्पीकर vivek bindra फिर से सुर्खियों में आ गए हैं, जहां एक तरफ sandeep maheshwari के साथ में उनकी कंट्रोवर्सी पर लोग उनकी काफ़ी चर्चा कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ अब vivek bindra पर हो गई है FIR और वो भी अपनी पत्नी के साथ में मारपीट करने पर। vivek bindra के साले वैभव ने नोएडा के सेक्टर नंबर 126 के थाने में शिकायत की है कि vivek bindra ने उनकी बहन के साथ में यानी कि अपनी पत्नी के साथ में शादी से अगले दिन मारपीट की। 6 दिसंबर को विवेक की शादी गाजियाबाद की रहने वाली यानिका के साथ में हुई थी। उसके बाद में सभी समारोह कंप्लीट होने के बाद में vivek bindra और यानिका अपने घर यानी कि विवेक के घर चले गए। उससे अगले दिन दोनों के बीच में कुछ नहीं था, लेकिन माँ के साथ में विवेक की कुछ बहस हो रही थी, जिसके बीच बचाव के लिए उनकी पत्नी आई और उसके उनके साथ में विवेक ने मारपीट शुरू कर दी। मारपीट इतनी ज़्यादा हो गई थी कि उनकी पत्नी काफ़ी ज़्यादा घायल हो गई, उनको हॉस्पिटल में एडमिट कराना पड़ा। अब कहा यह जा रहा है कि उनको ना तो सुनाई दे रहा है और उनके शरीर पर भी काफ़ी घाव के निशान हैं, जिसके खिलाफ उनके भाई ने विवेक के खिलाफ याचिका दायर करवाई है और FIR कर दी है। अब देखना ये होगा कि इतनी सारी कंट्रोवर्सी के बाद में हालांकि विवेक का जो करियर है वो तो डाउन होता दिखाई दे रहा है, डाउनफॉल उनका शुरू हो गया है, पर इस तरीके की हरकतें करना, वो भी एक मोटिवेशनल स्पीकर को पहले तो पब्लिक का पागल बनाना और उसके बाद में इस तरीके की हरकतें करना एक पत्नी के साथ में, वो कहाँ तक सही है और कहाँ तक जायज़ है। हालांकि ये बता रहे हैं कि उनकी पत्नी की जो हालत है वो स्थिर है, पर चोट उनको काफ़ी ज़्यादा आई हुई है।